हेलो गाईज, वेलकम बेक टो माई न्यू वीडियो तो काफी दिनों बाद आज हम आए हैं ओल आउबर में गाड़ी चलाने क्योंकि बाई किरायक कम होनी के वज़े से मन नहीं कर रहा था गाड़ी चलाने का और उपर से त्युआर भी था तो हम चलेगी थे वाई अपने काउं तो आज आए हैं आज मैंने दस बजे के करीब डूटी ओन कर ली थी सुबह और फिर मुझे एक डूटी मिली थी इंटर सिटी रैड मिली थी नोएडा की उधर से ही तो वो मैंने करी उसके बाद मैंने उबर ओन ओस कर दी और फिर मैंने करी ओला ओन अलोटी नोटी जो ना प्रीमियर केटिगरी जो ना आप इलिजीबल हो प्रीमियर लेनी के लिए क्योंकि मैं उबर गो केटिगरी बंद कर देता था तो वह केडिगरी में बंद कर देता था तो उसके बाद कोई राइड ऐसी आती नहीं थी पूरा-पूरा दिन खड़े होना पड़ता था मतलब ओन रहती थी ड्यूटी उबर में और ड्यूटी नहीं मिलती थी तो आज नोटिफिकेशन आई थी उबर की तरफ से कि आप और बुकिंग नहीं आती थी उबर को बंद करने से और एक रही थी तुम्हारे क्रीमियर यह दो बुकिंग का कोई नाम होने सान नहीं था कुआ उपर ग्रीमियर और उपर गो सिदान का चलाने का एक फायदा है कि इस में जो ना आपको फेयर बहुत अच्छा मिलता यह लेकिन आप यह डिटेल देखो पहले आज मैंने जित्ते भी बुकिंग करिया है न सारी डिटेल देख लो कोई सी बुकिंग ऐसी नहीं जिसमें 10 रुपे 11 रुपे किलोमेटर सा कम का एवरेज हो और करता है कंजल करता है किस्टुमर केंसल करता है थाइं टाइम पर रुपे इंसलेंसंतों के टू सेटा है तो हिस पतलंद c क्लोमेटर से एक पर कटममर की लोकीशन कर हो यह जान के कैंसल harsh हो दो 22 रुपे हो lug देता है लेकिन डे मैं हाच के yeah考ㅋㅋㅋㅋ के तो इसमें 50 पर पर बेसंद्ज ने धियां बाउन होने पश्चाय मिप्पर करें होने आइस पुर्पर करीज नीता ध Do तो आज मैंने सोच लिया वाई आज ओला चला नहीं नहीं एक बुल्किंग करने के बाद फिर वैज ने व्ला बंद कर दी और यह ऊबर गो फिर चलाई वाई परिमियर और और इसरी वोकिंग मिली एक दो किलुमेटर की और पास राइड आई थी मैं आता सीपी में सीपी के कोल चक्कर बाहर वाले कोल चक्कर पे वहां से राइड आई और उसे छोड़ना था ललित होटल मुश्किल से डेड़ किलोमेटर उसमें दिखा रहा था 100 रूपे 100 मिलें तो भाई ठाया एक कस्टुमर को पांच मिनिट के द्रोप कर दिया तो 100 रूपे मिलें और यही राइड अगर उबर गों में होती तो वही 63 रूपे 62 रूपे वही दिखाता और ओला में होती तो वही 60-70 रूपे दिखाता और कुछ नहीं होता तो भाई देखो समाज सेवा बहुत कर ली कहने का मतलब मेरा यह है कि समाज रहा हो जिसमें तुम्हारा 2 रूपे बच रहे हूं समझे दस रूपे 11 रूपे कम से कम आ रहा हो बुकिंग वह उठाओ और टाइम भी जा देनी लग रहा हो तो समाज सेवा करने से कोई फायदा नहीं वाई देखो ना कंपनी तुम्हें देनी की कुछ ना कस्टुमर क्या कंदिसन है क्या नहीं और यह आज एक बुकिंग आई थी मेरे पास कुछ लोगों की कमेंड भी आ रही थी मैंने सोट वीडियो डाली थी इसके उपड़ के इसमें टॉल मतलब टॉल मिलता आपको एक्स्ट्रा मिलता लोगों मेरे पास पहले बार यह राइड आई थी और मैंने पहले बार ही नोटिस करा रहा था चीज इसमें 246 रुपे दिखा रहा है आप देख सकते हैं इसकी इन्सोर्ट में और 246 में सक्टर 32 से जाना था कस्टुमर को अज मेरी गेट ठीक है और इसमें जो नहीं मैंने नोट जो करी के दो से चार्जी दिखा रहा था 19 पुर्प कुछ किलोमेटर के मां गया सही है 19 किलोमेटर के 20 किलोमेटर के 240 रुपे तो मैं क्लिक करने वाला था मैंने देखा इंक्लूड इस चॉल टॉल चार्जीस मतलब इसमें टॉल चार्जीस जुड़े हुए अब यह पता निकिस ट कीडिका तो लग से मिलेगा है तो वैं यह इस चीज में पता नहीं कितनी सचाई है नहीं है तो आपके साथ अगर ऐसा हुआ 130 रुपे का टोल हो गया और 240 रुपे दिखा रहा है तो वहीं मिलते हैं तो भाई 1520 रुपे के करीब 19-20 किलोमेटर गाड़ी चलती तो मैंने बुकिंग इसलिए नहीं ठाई थी कि भाई अगर मानलो मैंने ठाई भी ली और जो मैं सोच रहा हूं कि mcd का टोल भी हमें इसमें एड हो रहा है 246 में इस से एक्स्टर नहीं मिलने का टोल अलग तो इसमें हम बचता ही गया और बचने के बाद महां जाकर मैं कंप्लेंट भी डालता तो बाई देखो कोई सुनवाई है नहीं हो ला के अंदर तो अबर के अंदर कम सकम यह है कि सुनवाई है अगर तुम्हारे पता क्या करते हैं यह सीधा कहते यह चीज है जो भी बिलम ने बनाया वो बिल्कुल ठीक है आप ही गलत हो तो मैंने वो रिक्स में मुझा था ही नहीं भाई क्या रिक्स लेना खामों खाकी इतने अच्छे पैसे दे भी नहीं रहा तो वह मैंने पास कर दी और कुछ भाई हो कि रिल्स को कुछ कमेंड आई कि बाई यह कि असके बात करा है जो और dal लगता आक किसकी बात कर रहा है मैं तो जो दिखा रहा हूं आंपको सामने जो लिखा इंकल्र इस डोल्यानel चार्जिस मतलब टोल चार्जिस में इंकलूद है 246 रूप नाब वह मतलब सैओ के टोल ना हो रहा हो सारे ही टोल उसमें एड हो एमसीडी का भी तो अब क्या सोचेंगे लोग बाग मानलों मेरे पास 246 की बुकिंग गई और 19 किलोमेटर जाना तो लोग बाग क्या करना है यह हम खट देसे ठालंगे ठाथ इनों है 246 मिलने हैं 19 किलोमेटर के सही है दस बारे किलोमेटर तो ठालंगे अब वहां जाकर जब पता चलेगी ना असलियत तो क्या है क्या नहीं तो ऐसे भी दोकदड़ी वाई हो सकती है कंपनी ने नया तरीका लिखा लिए हो सकता है यह पूरा कंफर्म नहीं कि हाँ भी इसमें कौन-कौन थे टोल की बात वह कर रहा था तो वह यह वाई देखो आज हमने काम करा अगर यही काम में अगर ओला में करता है तो कम से कम साड़े 300 किलोमेटर गाड़ी चलती जब जाके 2700 रुपे के अनि हमारी बनती है तो वह यह वाई देखो मैं तो हमाय एक अपोर्चुनिटी दिया है मतलब वर ने वर प्रीमियर की और उसमें बुकिंग मिल भी थी है मुझे पहले नि मिल दी पहले ओबर two बंद करके रखता था में मिलती नहीं था और बहुत से भाई भी मैंने एकसे बात करें थी लाइव चल ला था मैं तो भी कहले था भाई मैं ओबर केडिगरी बंद करता हूं पूरा पूरा दिन हो जादा आज आती नहीं राइड महां भाई हो सकता है लेकिन अब मुझे इस पेसली उबर मैसेज बेजा है कि आप ले सकते हो तो उबर प्राइमर की भी बुकिंग काफी हैं और केस्टेमर वाई अच्छे होते हैं जो बोकिंग कर रहे हैं और niż में देखो आप एस ही कर रखे के बाएक November अब उस फेयर में तुम एसी को मना भी नहीं कर सकते हैं ना मना करोगे जरा से पर कंपलेंट डाल देगा केस्टुमर तो क्या होगा आपकी आईडी भी लोग हो जाएगी आप उससे भी जो आप थोड़ा बहुत भी कमारे उससे भी हाथ दो बैट होगी ठीक है चेतावनी दे देती है रैपिडो भी देती है और तुमारा इंट्राइब भी यह देती थी चलाओ अगर एसी वाली राइड है तो तो कहना मतलब यह केस्टुमर को नहीं पता कि कितना वो फेयर देरा कितना नहीं देरा उसने करिए कैब बुक और कैब में एसी चलती है तो चलवाएगा अब कटेगरी कोई सभी सही ओबरगौ सही कोई सबी कैडिकरी सबस्कति आख फ्र्पेयल को चीहिए एसी तो अब है उसमें और वार्पो केडिगरी में हम से घ्याँआँ तो भाई हम रहा हमारा भी खबाल लौन कि हमाघ से निफहों उसमें हमारा भी खून किलतेगा और हमें मिलने का भी कुछ नहीं तो है किसम के समाज से वह हो जाएगी कि अगर अगर अच्छा फेर है उबर गो में भी अच्छा दिखा रहा है तो भाई एसी चलाने में कोई हर्ज नहीं है चलाओ खुद को भी गर्मी लगी कि तुम्हें कि मोसम हो तो आज प्रीमियर बुकिंग में जितनी भी आई ती गो सेडान प्रीमियर तो उसमें यह ना खून किलसा नहीं इतना सभी चलाते वी कि यहां भी जोर पड़ा रहा हो हम पर वेशी चली है क्योंकि वह उस चीज का हमें मिल रहा है इसी चल दिया तो एक्स्ट्रा मिल भी र रुपे किसी में पंदर रुपे किलूमेटर भी मिला है तो उस तरीके से मिलता रहेगा तो भाई देखो एसी चलाने में कोई दिक्कत नहीं है कहने का मतलब यह हमारा तो आज हमने चलाई है ग्यारव ग्यारव साड़े ग्यारव इतलग चलाई है और मैं निकलादा दस बजी तो आज हमने बारा तेरह गंटे में तीन यार रुपे का काम करा है पोला पिला सूबर भी और डाए सो किलो मेंटर मारी गाड़ी चली है मैंने गैड़ डले थी चार सो कुछ रुपी की ए जगड़ तो साड़े साथ साथ सूर रुपे की आज हमने गैस फूख है और मतलब जादेगी फूग यह तो अब दो डंडे जलने है गैस की तो इसमें लगबग हमारी आठ सो साड़े आठ सो रुपे की गैस फूग जादा खाती है गाड़ी बेसक कम किलो मेटर चली हो लेक हमारे वह बचेंगे बाइस सो रुपे के करीब सिर्फ सेंजी का खर्चा काटके और मैंटिनेंस और किस्त काटों के तो भाई आप खुद समयदार हो आप काट सकते हो क्योंकि तीन सो रुपे लगबग बैठता तीन तो साड़े तीन सो रुपे एक दिन का मैंटिनेंस काट लो और जबी काटवे क्या आप लगा सकते हैं इसाब कितने बचांगे कितने निमेर वह देखते हैं क्या काम होता है कर्स metal गाट कर्स्रेत्था जास chosen में क्यों की धिक्या जबीरए बता हो और बुकिंग अगर उलावे चलाएंगे तो वह बुकिंग उठाएंगे जिन में हमारा उस्त आ रहा होगा क्योंकि भाई देखो समाज सेवा करने से कोई फाइदा नहीं है बहुत समाज सेवा कर लिए तुम लोगों ने तो दिक्कत का है लोग बाग जो ना बहुत से कहते है तो जो बुकिंग आवा ठालो जित्ते रुपे की आरी से ठालो पूरे दिन में तुम देखो कर दो तो तुम काम कर लोगे लेकिन तुम यह नहीं देखने के तुमारी गाड़ी कितनी घिसरी है उसमें कितनी तुम सेंजी फूग दोगे तुमां काट पिट के बचे का क्या के देगी तुम्हें नहीं देगी किसी और को देगी मानलो कोई बुकिंग आई 100 रुपी की तुमने पास मार दी दूसरे के पास गई उसने भी पास मार दी तो वह बुकिंग एक्स्ट्रा होके 120-130 रुपे की दुबारे तुम्हारे पास आईगी उसी डुप लोकेशिन की उसी पीकप लोकेशन की तो भाई जब लग तुम्हों से एक्सेप्ट करते रहोगे सो रुपे में एक्सेप्ट करोगे तो अगले बार को 90 रुपे में आएगी वो तो जो बुकिंग में तुम्हारा उसत नहीं आ रहा भाई उसे पास मारो सीधी कोई फायदा नहीं समाज बहुत हैं दुनिया में तो तुम आयो अपना खर्चा पानी अपना घर चलाने के लिए तुम्हें किस्ति भी बनने तो भाई वो कि वो बुकिंग ठाओ जिनमें तुम्हारा उसता है ऐसा नहीं कि अन्दुन उठाई रहे हैं जो भी आर यह वाई उठा लो उठालो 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 तो उस चीश से कूई फायदा नहीं है और बहुत से कहते हैं केंसे करके ले जाओ वो किंग केंसल करका अभी एक बंदे से बात होई यूट्यूबर ही अपना तो उसके डी विलोग कर दिए उला ने तो भाई वो कह रहा था कि ID जो न बिलोग होई है इस वजे से booking cancel करके ले गए थे तो भाई देगो cancel करके भी अगर तुम ले जा रहे हो तो उसका भी एक तरीका होता है ना वो तरीका मैं किस दिन किसी दिन बताऊंगो आपको कि किस तरीके से आप ID बिलोग होने से बचा सकते हो कैंसिल करने बेभी बुकिंग को क्योंकि आज कल जो ना बाई देखो यह सकता है कुछ ज़्याद अबरत रहें आप एस ही नहीं चला हुए तब आपकी आईडी बिलोग हो जाएगी आप बुकिंग कैंसिल करके लिए तो आपकी आईडी बिलोग करतेंगे लोग और एक बार अब तो आठ रुपे नौ रुपे के लिए रो रहे हों कि आठ रुपे नौ रुपे दे रहे हैं तो फिर आप उसके बाद तुमारे पास कोई चारा नहीं है समझे जो नहीं आप नहीं गाड़ी लेका है हो आपने डी बनाई ओला उबर में और आपने कुछ गलत कदम उठ चैनल करके लेगे या तुमने एसी नहीं चलाई कांप्लेंट डाल दी तुमारी आइडी बिलोक होगी तो उसके बाद तुमारा कुछ चारा नहीं बाई तुम कहीं और लगाई नहीं सकते गाड़ी को ठीक है ओला की बुकिंग मतलब और में आइडी बिलोक होगी उसका पत जेब मोटी मतलब बजट होना चाहिए क्योंकि वहाँ पेमेंट मिलता है एक दू महीने के बाद एक दू महीने अपनी जेब से तुम्हें गाली चलानी पड़ेगी उसके बाद तुम्हें पैसे मिलंगे तो वह यह भाई है देखो कहने का मतलब यह कि अपना अफ़ाव में मत जाओ कि लोग बाद कहते के बाद जो पूरे दिम कुई उसी बुकिंग उठा लो उठाते रहो बाद जो भी आ रही है तो अनिंग बढ़ी हो जाएगी तो अनिंग तो हो जाएगी बाद तुम्हारी 12 उर्पे का वह आने चाहिए एवरेज है तो मिलते हैं अगली वीडियो में बताते हैं आपको क्या अर्णिंग होती है क्या नहीं होती क्योंकि आज तो भाई देखो शुकर है मालिक का जो इतनी अर्णिंग होगी ठीक है और भाई होगी तो हो भी नहीं मतलब इतनी हो भी सब्सक्राइब करना नहीं मिलते हैं अगली नहीं वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई